नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आप बात करेंगे राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चनों के बारे में। और दोस्तों, Rajasthan police model paper series के अंतर्गत ये हमारा 26वां मॉडल पेपर है। इससे पहले 25 मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं। अगर ये 25 मॉडल पेपर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो दोस्तों इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिशनराजस्थानपुलिस 2020 नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई गई है, वहां पर आपको ये सभी वीडियो मिल जाएंगे, तो उन्हें जरूर देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो इन्हें लाइक भी जरूर करें। और दोस्तों इसमें जो मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन है, जिसमें 30 क्वेश्चन दोस्तों राजस्थान जियोग्राफी से संबंधित है और 15 क्वेश्चन history व कला संस्कृति से संबंधित है। ये आपको ध्यान रखना है। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस कर दे ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, छप्पन बेसिन निम्नलिखित में से राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश का भाग है? important question है दोस्तों, एग्जाम में अक्सर ये पूछा जाता है। ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों छप्पन बेसिन बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ व प्रतापगढ़ इस भौतिक प्रदेश का भाग है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों ये जो शुरुआत के 30 क्वेश्चन है ये कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एग्जाम्स हुए थे 2019 में, ये सभी 30 क्वेश्चन पूछे गए, वहां से ही है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि बैराठ में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं है? बैराठ में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों अलवर, जयपुर और टोंक ये तीन जिले तो बैराठ में सम्मिलित थे, लेकिन अजमेर बैराठ में सम्मिलित नहीं है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान का कौन सा जिला IWRM के लिए चयनित नहीं किया गया? बताइए दोस्तों, राजस्थान का कौन सा जिला IWRM के लिए चयनित नहीं किया गया है? तो दोस्तों पाली को किया गया, सीकर को भी किया गया, चूरू को भी किया गया, लेकिन जो जयपुर जिला है इसको IWRM के लिए चयनित नहीं किया गया। आपको फुल फॉर्म याद रखनी है दोस्तों IWRM की, इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्सेज मैनेजमेंट, ये IWRM की फुल फॉर्म है दोस्तों। इसका हिंदी में अर्थ होता है एकीकृत जल साधन प्रबंधन। इसके अंतर्गत 11 जिलों को चयनित किया गया दोस्तों। 11 जिलों के नाम आपको बोल देता हूं और इन्हें नोट कर लेना दोस्तों। सीकर, झुंझुनू, चूरू, बीकानेर, नागौर, जोधपुर, पाली, बाड़मेर, जैसलमेर, जालोर, राजसमंद, ये 11 जिले IWRM के अंतर्गत चयनित किए गए हैं।
तो इसका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि बूंदी तहसील के लिए कौन सी सिंचाई परियोजना निर्मित की गई है? important question है और एग्जाम में ये अक्सर पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है बूंदी तहसील के लिए सिंचाई परियोजना जो निर्मित की गई है वो है गुड्डा परियोजना, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि चूलिया जलप्रपात के नीचे की ओर राजस्थान में कौन सा बांध बना है? चूलिया जलप्रपात के नीचे राजस्थान में कौन सा बांध बना हुआ है? राणा प्रताप सागर बांध, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों आप सभी को मालूम है कि जो चूलिया जलप्रपात है ये राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है और ये किस नदी पर है? चंबल नदी पर। भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ के नजदीक ये स्थित है और इसकी ऊंचाई एग्जाम में पूछी जाती है, आपको ध्यान रखना है। चूलिया जलप्रपात की जो ऊंचाई है वो है 18 मीटर, यानी कि चौपन फीट इसकी ऊंचाई है। तो इसका सी ऑप्शन राइट है। चूलिया जलप्रपात के नीचे की ओर राजस्थान में राणा प्रताप सागर बांध बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि कांकरेज किस पशु की एक नस्ल है? कांकरेज किस पशु की एक नस्ल है? बहुत ही important question है, एग्जाम में ये अक्सर पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है गाय की कांकरेज नस्ल है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सबसे बड़ा है? कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सबसे बड़ा है? important question है और एग्जाम में बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको याद रखना है इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। फर्स्ट ए, ये राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु प्रदेश है। चलिए दोस्तों आठवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी पीएच प्रास क्षारीय मृदा की सूचक है? दोस्तों इनमें से आपको बताना है ये जो पीएच मान दिए गए हैं कौन सा पीएच मान क्षारीय मृदा का सूचक है? तो दोस्तों आठ से ऊपर है ये क्षारीय मृदा का सूचक है, ये ध्यान रखना। आठ से ऊपर क्या होता है? क्षारीय मृदा, और सात दोस्तों उदासीन होता है, ये ध्यान रखना। ये भी बहुत बार पूछा जाता है कौन सा पीएच मान उदासीन होता है, तो सात जो पीएच मान होता है वो उदासीन होता है। आसुत जल होता है दोस्तों उसका पीएच मान सात होता है जो कि उदासीन होता है। और दोस्तों जो सात से नीचे होते हैं वो होते हैं दोस्तों अम्लीय, ये ध्यान रखना अम्लीय। सात से नीचे अम्लीय और सात उदासीन होता है और सात से ऊपर दोस्तों क्षारीय होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी तारीख को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है? दोस्तों जियोग्राफी से संबंधित अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पांच जून को, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। बहुत ही important question है और एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है।
साथ ही दोस्तों आप याद रख सकते हैं सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, ये भी बहुत बार पूछा गया है। और ग्यारह जुलाई को दोस्तों विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, ये भी बहुत बार पूछा गया है। और पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, विश्व ओजोन दिवस। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन बहुत बार राजस्थान जियोग्राफी में भी पूछा गया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के नक्शे पर निम्नलिखित में से कौन सा सुदूर दक्षिण में स्थित है। ये दोस्तों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और अधीनस्थ बोर्ड के जो 2019 में एग्जाम हुए थे वहां पर यह क्वेश्चन पूछा गया था। और आपको मैप का पूरा नॉलेज होना चाहिए, तभी आप ऐसे क्वेश्चन आसानी से हल कर सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन दोस्तों याद नहीं किए जाते। अगर आपको अच्छी तरह से मैप आता है तो आप ऐसे क्वेश्चन आसानी से हल कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात करें तो सुदूर दक्षिण में जो स्थान है वो है राजसमंद, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन है कि तारा बालू का स्तूप कहाँ पाए जाते हैं। बालू का स्तूप का एक प्रकार है दोस्तों तारा, ये पाया जाता है दोस्तों सूरतगढ़ में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। सूरतगढ़ में भी पाया जाता है और ये दोस्तों पोकरण में भी पाया जाता है, ये ध्यान रखना, पोकरण, सूरतगढ़ और मोहनगढ़, यहाँ पर क्या पाया जाता है, तारा बालू का स्तूप पाया जाता है। चलिए दोस्तों बारहवां क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य का जल विभाजक कौन सा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही लोकप्रिय क्वेश्चन और बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है। राजस्थान राज्य का जल विभाजक कौन सा है, तो याद रखना अरावली पर्वतमाला राजस्थान राज्य का जल विभाजक है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अरावली पर्वतमाला की जो कुल लंबाई है वो है छह सौ बानवे किलोमीटर। और मैंने आपको बहुत बार बताया दोस्तों अरावली पर्वतमाला की जो अस्सी परसेंट लंबाई है वो है क्या, राजस्थान में, ये ध्यान रखना, राजस्थान में अस्सी परसेंट अरावली पर्वतमाला की लंबाई है, यानी कि पाँच सौ पचास किलोमीटर राजस्थान में। चलिए दोस्तों तेरहवां क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी नदी बांसवाड़ा जिले में नहीं बहती है। आपको बताना है दोस्तों इनमें से कौन सी नदी है जो बांसवाड़ा जिले में नहीं बहती है। important question है। ऑप्शन आपके सामने चेन्ना, माही, अनास, सोम। तो दोस्तों जो सोम नदी है ये बांसवाड़ा जिले में नहीं बहती है, यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बात, बाकी बात करें चेन्ना, माही और अनास, ये बांसवाड़ा जिले में बहती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्खात स्थलाकृति किस बेसिन में पाई जाती है। उत्खात स्थलाकृति तो दोस्तों ये पाई जाती है चंबल बेसिन में, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। ये याद रखना दोस्तों, बहुत ही important question है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी नागौर जिले की नहीं है? नागौर जिले की कौन सी नदी नहीं है? तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाए, अलनिया जो नदी है ये नागौर जिले की नहीं है। बाकी बात करें लूणी, मेंथा और जोजड़ी, ये नागौर जिले से संबंधित है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? दोस्तों ये जो एक तरफ है नदी और दूसरी तरफ है सहायक नदी, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है। बनास की सहायक ढूंढ नदी है, ये भी सही है। लूणी की सहायक जोजड़ी नदी है, ये भी सही है। साबरमती की सहायक माजम नदी है, ये भी सही है। दोस्तों माही की सहायक मेनाल नदी नहीं है, ये सुमेलित नहीं है, ये ध्यान रखना दोस्तों। तो यहाँ पर बी ऑप्शन क्या है, राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों सत्रहवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में जल द्वारा अपरदन सबसे अधिक किस नदी में होता है? जल के द्वारा अपरदन सबसे अधिक होता है दोस्तों चंबल नदी में, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। चंबल नदी में जल के द्वारा सर्वाधिक अपरदन होता है। अठारहवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में किस जिले में केलसी ऑर्थिड पाई जाती है? केलसी ऑर्थिड दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में ये अक्सर पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है केलसी ऑर्थिड सीकर जिले में पाई जाती है, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी कृषि पद्धति मृदा अपरदन के लिए जिम्मेदार नहीं है? आपको बताना है दोस्तों कौन सी कृषि पद्धति है जो मृदा अपरदन के लिए जिम्मेदार नहीं है। ऑप्शन आपके सामने है बागाती कृषि, झूमिंग कृषि, गहन कृषि, सीढ़ीदार कृषि। तो दोस्तों जो बागाती कृषि है ये मृदा अपरदन के लिए जिम्मेदार नहीं है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को राजस्थान में किस वर्ष लागू किया गया था? बहुत ही important question है और एग्जाम में यह बहुत बार पूछा गया है। भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को राजस्थान में उन्नीस सौ तिहत्तर में लागू किया गया था, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। और दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इस यूट्यूब चैनल पर डेली राजस्थान पुलिस से संबंधित मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस जरूर कर दें। चलिए अगला क्वेश्चन है कि बांस मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? बांस आदिवासियों का हरा सोना के नाम से प्रसिद्ध दोस्तों बांस कहाँ पर पाया जाता है? ऑप्शन आपके सामने उदयपुर, अजमेर, प्रतापगढ़, बारह।
तो दोस्तों बांस मुख्यतः पाया जाता है उदयपुर में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों बाईसवां क्वेश्चन है कि खस विशेषकर उत्पादित होती है। खस घास होती है दोस्तों, सुगंधित घास होती है ये। आपको बताना है ये विशेषकर कहां पर उत्पादित होती है। तो दोस्तों ये उत्पादित होती है भरतपुर में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये दोस्तों कर्मचारी चयन बोर्ड के 2019 एग्जाम हुआ था, इसमें दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया था और दोस्तों आरएस प्री एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। खस दोस्तों तीन जिलों में उत्पादित होती है, ये याद रखना, स्वाई बर टोंक, इससे आप याद कर सकते हैं स्वाई बर टोंक, यानी कि सवाई माधोपुर, भरतपुर और टोंक, इन तीनों जिलों में सर्वाधिक उत्पादित होती है खस। तो ये ध्यान रखना, इसका यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है, भरतपुर। चलिए दोस्तों तेईसवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राजस्थान में मरुस्थलीकरण का प्रमुख कारण कौन सा नहीं है? मरुस्थलीकरण का प्रमुख कारण कौन सा नहीं है? ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, नमी की कमी, अति पशुचारण, नगरीकरण, शुष्क कृषि। तो दोस्तों मरुस्थलीकरण का प्रमुख कारण नहीं है वो है शुष्क कृषि, यानी कि इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नमी की कमी, अति पशुचारण और नगरीकरण, इनकी वजह से मरुस्थलीकरण हो रहा है, लेकिन शुष्क कृषि की वजह से मरुस्थलीकरण नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगला क्वेश्चन देखिए कि राजस्थान में मरुस्थलीकरण के प्रसार को रोकने के लिए किस नहर के निकट हरित पट्टिका ग्रीन बेल्ट का विकास किया गया है? बहुत ही important question है दोस्तों, ग्रीन बेल्ट का जो विकास है वो कौन सी नहर के निकट किया गया है मरुस्थल को रोकने के लिए? ऑप्शन आपके सामने इंदिरा गांधी नहर, गंग नहर, चंबल नहर, भरतपुर नहर। तो दोस्तों हरित पट्टिका का निर्माण किया गया है इंदिरा गांधी नहर के ऊपर, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। important question है और आपको ये ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों पच्चीसवां क्वेश्चन है कि जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक जिले किस कृषि जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक जिले किस कृषि जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो आपको ये ध्यान रखना है, ये आते हैं दोस्तों थर्ड ए के अंतर्गत, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। थर्ड ए के अंतर्गत जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक जिले आते हैं। कृषि जलवायु क्षेत्र थर्ड ए के अंतर्गत ये जिले आते हैं। चलिए दोस्तों छब्बीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में वालरा क्या है? वालरा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है। तो वालरा है दोस्तों चलायमान खेती, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि भेड़ की कौन सी नस्ल राजस्थान में भारतीय मेरिनो के नाम से प्रसिद्ध है? भारतीय मेरिनो के नाम से कौन सी भेड़ की नस्ल फेमस है, ये आपको बताना है दोस्तों। बहुत बार मैंने आपको ये क्वेश्चन बताया तो आपको याद रखना है, इसका बी ऑप्शन राइट है, चोकला जो है इसे भारतीय मेरिनो कहा जाता है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान का धान्यागार कहा जाने वाला क्षेत्र सिंचाई के लिए पानी कहां से लेता है? राजस्थान का धान्यागार या अन्नागार किसको कहते हैं? गंगानगर को। ये ध्यान रखना दोस्तों, श्री गंगानगर को राजस्थान का अन्नागार कहते हैं क्योंकि अन्न का सर्वाधिक उत्पादन यहीं से होता है। और दोस्तों श्री गंगानगर में कौन सी नहर प्रमुखता बहती है? वो है गंग नहर, यानी कि इसका ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों उनतीसवां क्वेश्चन है कि शेखावाटी के अंतःप्रवाह क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोत को किस नाम से जाना जाता है? अंतःप्रवाह क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोत को दोस्तों शेखावाटी में जाना जाता है नाड़ा के नाम से, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि गिरवा पहाड़ियां किस जिले में स्थित है? गिरवा पहाड़ियां, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। ऑप्शन आपके सामने है डूंगरपुर, सिरोही, उदयपुर, भीलवाड़ा। तो दोस्तों जो गिरवा की पहाड़ियां है ये उदयपुर जिले में स्थित है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडोर को सर्वप्रथम राठौड़ राजवंश की राजधानी किसने बनाया? मंडोर को सर्वप्रथम राठौड़ राजवंश की राजधानी किसने बनाया था? बहुत ही important question है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया, तो आपको याद रखना है राव चुंडा ने मंडोर को सर्वप्रथम राठौड़ राजवंश की राजधानी बनाया था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। इंदा शाखा के द्वारा दोस्तों इंदा शाखा के द्वारा मंडोर राव चुंडा को दहेज में दिया गया था, तभी दोस्तों राव चुंडा ने मंडोर को राठौड़ राजवंश की राजधानी बनाया था। चलिए दोस्तों बत्तीसवां क्वेश्चन है कि राव जोधा ने अपनी किस पुत्री का विवाह महाराणा कुंभा के पुत्र रायमल के साथ किया था? राव जोधा ने अपनी किस पुत्री का विवाह महाराणा कुंभा के पुत्र रायमल के साथ किया था? Most important question है और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया, तो आपको याद रखना है श्रृंगार देवी का विवाह महाराणा कुंभा के पुत्र रायमल के साथ राव जोधा ने किया था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए तैतीसवां क्वेश्चन है कि जोधपुर में रानी सागर तालाब का निर्माण किसने करवाया था? रानी सागर तालाब कहां पर स्थित है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखना ये स्थित है जोधपुर में, और इसका निर्माण करवाया था जसमा देवी ने। किसने करवाया था? जसमा देवी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों चौंतीसवां क्वेश्चन है कि कोसाना का युद्ध कब लड़ा गया? कोसाना का युद्ध बताइए दोस्तों, ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों कोसाना का युद्ध चौदह सौ बानवे ईस्वी में लड़ा गया था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों पैंतीसवां क्वेश्चन है कि राव गंगा का समकालीन मुगल बादशाह कौन था? राव गंगा का समकालीन राव मालदेव का पिता था दोस्तों राव गंगा, और इसका समकालीन मुगल बादशाह था दोस्तों बाबर, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। important question है और एग्जाम में ये बहुत बार पूछा गया है। राव गंगा का समकालीन मुगल बादशाह बाबर था। चलिए दोस्तों छत्तीसवां क्वेश्चन है कि गिरी सुमेल का युद्ध कब लड़ा गया? बहुत ही important question है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है। महिला सुपरवाइजर में दोस्तों एक्यूरेट डेट पूछी गई थी गिरी सुमेल का युद्ध कब लड़ा गया, तो आपको ये याद रखना है गिरी सुमेल का युद्ध 5 जनवरी पंद्रह ईस्वी को लड़ा गया था, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों राव मालदेव के सेनापति थे जेता और कुंपा, इनका शेरशाह सूरी के मध्य ये युद्ध हुआ था। जेता और कुंपा इस युद्ध में शहीद हो जाते हैं। शेरशाह सूरी इस युद्ध को बहुत ही कठिन परिस्थितियों में जीतता है। जीतने के बाद शेरशाह सूरी कहता है कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाह खो देता हूँ। ये गिरी सुमेल युद्ध के पश्चात ही शेरशाह सूरी ये बात है कहता है। आपको ये ध्यान रखना है, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 5 जनवरी पंद्रह ईस्वी को गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था। चलिए दोस्तों सैंतीसवां क्वेश्चन है कि किस युद्ध को मारवाड़ के भाग्य के लिए निर्णायक युद्ध माना जाता है? मारवाड़ के भाग्य के लिए निर्णायक युद्ध माना जाता है दोस्तों गिरी सुमेल का युद्ध, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। मैंने आपको अभी बताया दोस्तों 5 जनवरी पंद्रह ईस्वी को गिरी सुमेल का युद्ध जेता और कुंपा जो कि मालदेव के सेनापति थे और शेरशाह सूरी के मध्य ये हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मालदेव को हसमत वाला राजा किसने कहा है? हसमत वाला राजा बहुत ही important question है, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों। हसमत वाला राजा का है दोस्तों फरिश्ता ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, फरिश्ता ने। चलिए दोस्तों उनचालीसवां क्वेश्चन है कि पोकरण का किला किसने बनवाया था? पोकरण का किला किसने बनाया था? ऑप्शन आपके सामने राव जोधा ने, राव मालदेव ने, राव रणमल ने, राव गंगा ने। तो दोस्तों पोकरण का किला बनवाया था राव मालदेव ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों चालीसवां क्वेश्चन है कि मारवाड़ रियासत द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ की गई संधि पर हस्ताक्षर किसने किए थे? तो दोस्तों जो मारवाड़ रियासत है इसकी ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि हुई थी, उस समय हस्ताक्षर किए थे छत्तर सिंह ने, यानी कि इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि गिंगोली का युद्ध कब हुआ था? गिंगोली का युद्ध कब हुआ था? यह भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है गिंगोली का युद्ध हुआ था 1807 ईस्वी में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। 1807 ईस्वी में गिंगोली का युद्ध हुआ था।
दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, इस यूट्यूब चैनल पर डेली राजस्थान पुलिस से संबंधित मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। इसी के अंतर्गत दोस्तों पार्ट बी से संबंधित अभी तक 25 मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं, जिसमें जीके, जीएस और जीएस से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट 35 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और दोस्तों पार्ट सी से संबंधित राजस्थान पुलिस ने राजस्थान पुलिस विभाग की वेबसाइट पर दोस्तों नोट्स जारी कर दिए गए हैं महिला एवं बाल अपराध से संबंधित। अगर आपने वो नहीं देखे दोस्तों, उनके लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया, वहां से आप देख सकते हैं। वहां पर आपको जो पुलिस विभाग ने वेबसाइट जारी की है उसका लिंक मिल जाएगा और उन्हें देखें। और जो 28 पेजों के नोट्स है वहीं से पार्ट सी से संबंधित सभी क्वेश्चन बनेंगे। और दोस्तों एक वीडियो नोट्स जारी करने के पश्चात उन नोट्स के अंदर से बनाकर अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो नहीं देखा है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। महिला एवं बाल अपराध से संबंधित 10 मोस्ट important question उसमें डिस्कस किए गए हैं और अभी तक 11 वीडियो पार्ट सी से संबंधित अपलोड किए जा चुके हैं। और ये है दोस्तों पार्ट डी। पार्ट डी में राजस्थान सामान्य ज्ञान के 45 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और दोस्तों इससे संबंधित अभी तक ये हमारा 26वां मॉडल पेपर है और 25 मॉडल पेपर जो अपलोड किए गए हैं दोस्तों ये आपने नहीं देखे हैं। तो ये जितने भी मॉडल पेपर है दोस्तों राजस्थान पुलिस से संबंधित वो सभी मिशनराजस्थानपुलिस 2020 की जो प्लेलिस्ट बनाई गई है वहां पर आपको मिल जाएंगे। तो इन्हें जरूर देखें क्योंकि ये आपके एग्जाम पैटर्न पर आधारित है और आपके एग्जाम में से अधिकांश क्वेश्चन यहीं पर यहीं से पूछे जाएंगे। तो इन्हें जरूर देखें और कंप्यूटर साइंस से संबंधित भी जल्दी मॉडल पेपर सीरीज स्टार्ट कर देंगे। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है गिंगोली का युद्ध हुआ था 1807 ईस्वी में, इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अकबर ने नागौर दरबार आयोजन के समय किस तालाब का निर्माण करवाया था? अकबर ने नागौर दरबार आयोजन के समय शुक्र तालाब का निर्माण करवाया था, यानी कि इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलिए दोस्तों तिरालीसवां क्वेश्चन है कि गागरोन दुर्ग में किस राज्य के सिक्के डालने की टकसाल स्थापित की गई थी? तो दोस्तों गागरोन दुर्ग जो कि झालावाड़ में स्थित है, यहाँ पर दोस्तों कोटा राज्य के सिक्के डालने की टकसाल स्थापित की गई थी, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। important question है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है। जल दुर्ग का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है गागरोन दुर्ग, आहू व काली सिंध नदियों के संगम स्थल पर स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों चौवालीसवां क्वेश्चन है, जालोर दुर्ग के प्रथम साके का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? ऑप्शन आपके सामने है, कानड़दे प्रबंध, शिशुपालवध, Tarikh Ilahi, annals and antiquities of Rajasthan.
तो दोस्तों जालोर दुर्ग के प्रथम साक्य का वर्णन मिलता है कानड़दे प्रबंध में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। इसके लेखक कौन है दोस्तों? पद्मनाभ है। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, पद्मनाभ कानड़दे प्रबंध के लेखक है। शिशुपाल वध के दोस्तों महाकवि माघ है। Annals and antiquities of Rajasthan के दोस्तों कर्नल जेम्स टोड है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों पैंतालीसवां क्वेश्चन है कि जैसलमेर दुर्ग के वर्तमान मुख्य प्रवेश द्वार का क्या नाम है? मुख्य द्वार है दोस्तों जैसलमेर दुर्ग का, उसका नाम क्या है? अखेपोल। अखेपोल या अक्षयपोल इसका नाम है, इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन। अब बात करते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा गया था कि विशेष रूप से बालिकाओं तथा नवविवाहिताओं के द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार है। तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन राइट था, तीज जो त्यौहार है विशेष रूप से बालिकाओं तथा नवविवाहिताओं के द्वारा मनाया जाता है, इसका सी ऑप्शन राइट था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको भी कहता हूं दोस्तों क्वेश्चन अगर आपको आता है तो इसका कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर दिया करो। अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, जिसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। आज का क्वेश्चन है, वह फिल्म निर्देशक जिसने जैसलमेर के ऐतिहासिक किले पर सोनार किला नामक फिल्म का निर्माण किया है। ऑप्शन है सत्यजीत रे, बिमल रॉय, राज कपूर, के आशीष। इस क्वेश्चन का जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। आपको यह वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक जरूर करें इसे, अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है इसे प्रेस कर दे ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।